बाकि बॉल्वूट स्टार्स की ही तरह हर साल शारुखान भी अपने घर में गनेश चतुरती सलिब्रेट करते हैं और कल बपा के विसर्जन पर शारुखान ने ये पिचर शेर करकर गनपती बपा को अपनी विदाई दी देखे ये पिचर हाला कि शारुखान की पोस से जहां फैंस खुश हैं तो वहीं कुछ कटर पंतियों को उनका गनपती प्रेम राच नहीं आ रहा जिहां शारुखान ने बपा को अपनी विदाई क्या दी कुछ लोग तो आग बबुला हो थे दरसल शारुखान की पोस पर कुछ लोगों ने धर्म की याद दिला रही हैं देखे लोगों की ट्weets Sir, I was a die-hard fan, but after this tweet, I have lost all respect for you If you are not faithful to your religion and will do such things just to please others, just reflects you as a person What else did you need in life that you are doing such things? It's never too late to do Tawbah I'm your fan, but I think you call yourself Muslim, but your works are not like Muslims Because Allah Paak is alone and you are doing shit May God show you the right part to please them you have crossed all your limits Forgetting that you are from a Muslim family Feeling very sorry for you, Sir You are Muslim, I just can't believe it really Allah gave you hidayah आपको बताते कि शारुखान ऐसे सूपरस्टार हैं जो सर्व धर्ण सम्माव में यकीन रखते हैं उनके घर होली दिवाली एद गनपती सारे त्योहार काफी धूम थाम से मिनाई जाते हैं और शायद यही बात कुछ लोगों को अच्छी नहीं लगती और शायद कुछ लोग ये भी बूल रहे हैं कि शारुखान की वाइब कौरी खान एक हिंदू है खै, वर्क फरंट की बात करें तो शारुख पूने में अटली की अगली फिल्म की शूटिंग कर रहे हैं फिल्म में नैंतारा, प्रेम अनी और राना डागूबाती भी हैं मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो शारुखान का रोल इस फिल्म में काफी हटकर होने वाला है दब की नैंतारा उनके साथ लीड रोल में है तो बताया जा रहा है कि राना डागूबाती इस फिल्म में विल्लिन का रोल ने भाते दिखेंगे हाला कि अब इस फिल्म को लेकर ओफिशल अनौंस्मेंट का वेट किया जा रहा है आप बिल्कुल भी मिसना कर पाएं